आप देख रहे हैं Bhbc News.
देश भर में चल रहे बुलडोजर एक्शन का मामला सोमवार 2 सितंबर 2024 को सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया। जी हां, नमस्कार, स्वागत है आपका। मेरा नाम है vipinbebaak। Udaipur में चाकू मारने के आरोपी बच्चे के पिता के घर पर बुलडोजर चलने के मामले में सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने बड़ी टिप्पणी की। सुनवाई के दौरान सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने कहा कि म्यूनिसिपल नियमों के मुताबिक नोटिस देकर ही अवैध निर्माण को ढाया जा सकता है, किसी के किसी अपराध में आरोपी होने के चलते नहीं। इस पर कोर्ट ने कहा कि इस बारे में कुछ दिशा निर्देश तय करने की जरूरत है, जिसका सभी राज्य पालन करें। यूपी सरकार की तरफ से पेश हुए तुषार मेहता ने कहा है कि ज़्यादातर मामलों में अवैध निर्माण के खिलाफ नोटिस पहले ही दिया गया था। इस पर कोर्ट ने कहा कि हम भी अवैध निर्माण को बचाने के पक्ष में नहीं हैं, लेकिन किसी लड़के की गलती के चलते उसके पिता का घर गिरा देना सही नहीं हो सकता। इसके बाद मेहता ने कहा कि हम भी सभी पक्षों से बात कर समाधान की कोशिश करेंगे। तुषार मेहता की बात सुनने के बाद जज ने सभी पक्षों से कहा कि वे वरिष्ठ वकील नचिकेता जोशी को अपने सुझाव दें, उन्हें देखने के बाद पूरे देश के लिए गाइडलाइन बनाई जाए। अब इस मामले में 17 सितंबर को अगली सुनवाई होगी। आपको बता दें, उदयपुर में चाकू मारने के आरोपी बच्चे के पिता के घर पर बुलडोजर की कार्रवाई की गई थी। इस सुनवाई के दौरान कोर्ट ने कहा कि एक पिता का बेटा अड़ियल हो सकता है, लेकिन अगर इसके लिए उसका घर गिरा दिया जाए तो ऐसा करने का ये तरीका सही नहीं है। अभी के लिए सिर्फ इतना ही। नमस्कार।
रोज की ताज़ा खबरें सुनने के लिए सब्सक्राइब करें Bhbc News channel. साथ ही रोज के नोटिफिकेशन जानने के लिए दबाएं बेल आइकन। साथ ही हमें अपनी राय देने के लिए हमारी वीडियो पर कमेंट करके बताएं और वीडियोस को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।